क्या बात है, आज बड़े सैड लग रहे हो।
पिछले कुछ दिनों से कंपनी के बॉस का बिहेवियर काफी बदल गया है। हर छोटी छोटी बात में बहुत रूडली बात करते हैं। मन करता है कंपनी चेंज कर लो।
देखो भाई, आज बॉस का बिहेवियर खराब है इसलिए तुम कंपनी चेंज करोगे, लेकिन हो सकता है अगली कंपनी में कलीग्स अच्छे नहीं हो।
बात तो तुम्हारी सही है, लेकिन कब तक चलेगा? रोज रोज के ताने खाकर मैं थक गया हूँ।
अगर हमारी कोई गलती हो रही है तो उसे हमें सुधार लेना चाहिए, और हमारी कोई गलती ही नहीं तो हमें बुरा भी नहीं लगना चाहिए। किसी के बिहेवियर से अगर हमारा मूड अप एंड डाउन हो जाए, इसका मतलब हमारा मन कमज़ोर है।
मतलब कहना क्या चाहता है, मैं कमजोर हूँ?
नहीं भाई, तुम तो जिम विम जाकर बड़े फिट हो, लेकिन सिर्फ फिजिकली। वैसे ही तुम्हें मेंटली भी फिट होना होगा। किसी की कोई भी बात का मन पर असर नहीं हो। अगर हम
बस बस, जानता हूँ जानता हूँ। अब तुम मुझे मेडिटेशन करने को बोलोगे, जो मुझसे होगा नहीं। उससे तो और ही ज्यादा डिप्रेशन में चला जाऊंगा।
हाँ, मुझे पता है, लेकिन ये एक शर्त पर ही पॉसिबल है। जैसे तुम फिजिकली फिट रहने के लिए जिम के साथ सही डाइट भी फॉलो करते हो, वैसे ही मेंटली फिट रहने के लिए मेडिटेशन के साथ साथ तुम्हें पॉजिटिविटी का डोज भी लेना होगा।
पॉजिटिविटी का डोज मतलब मैं समझा नहीं।
मतलब मूड खराब करने वाली बातों के वायरस से बचने के लिए कुछ सकारात्मक ज्ञान की बातें पढ़नी या फिर वीडियोस देखनी चाहिए। हमें मेंटल और इमोशनल इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए माइंड के जंक फूड यानी नेगेटिव स्ट्रेसफुल कंटेंट को रिप्लेस करना होगा हेल्दी एम्पावरिंग कंटेंट के साथ।
ओह यस यस, अब मैं समझा। तभी तो बातें बॉस की हो या सास की, बुरी नहीं लगेंगी। <laughs>
<laughs>